नमस्कार, मौसम विज्ञान केंद्र, जयपुर आपका स्वागत करता है। राजस्थान के दैनिक मौसम की जानकारी इस प्रकार है। पिछले 24 घंटों में पश्चिमी राजस्थान में अनेक स्थानों पर तथा पूर्वी राजस्थान में अधिकांश स्थानों पर मेघगर्जन के साथ वर्षा दर्ज की गई है। राजसमंद, चित्तौड़गढ़, अजमेर, भीलवाड़ा तथा पाली जिले में कहीं कहीं भारी वर्षा, बांसवाड़ा व डूंगरपुर जिले में भारी से अति भारी वर्षा तथा प्रतापगढ़ जिले में भारी से अत्यंत भारी वर्षा दर्ज की गई है। पूर्वी राजस्थान में सर्वाधिक बारिश पीपलखूंट प्रतापगढ़ में 260.0 मिलीमीटर व पश्चिमी राजस्थान के जैतारण, पाली में 70 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। पिछले 24 घंटों में राज्य में सर्वाधिक अधिकतम तापमान सैंतीस दशमलव दो डिग्री फलौदी तथा सर्वाधिक न्यूनतम तापमान उनतीस दशमलव शून्य डिग्री जैसलमेर में दर्ज किया गया। दक्षिण पूर्वी राजस्थान के ऊपर बना डीप डिप्रेशन आज धीरे धीरे पश्चिम की ओर आगे बढ़कर दक्षिणी राजस्थान व आसपास के क्षेत्र के ऊपर पहुंच गया है। इसके अगले दो तीन दिनों में दक्षिणी राजस्थान व आसपास के गुजरात क्षेत्र से होते हुए कच्छ सौराष्ट्र क्षेत्र की ओर आगे बढ़ने की प्रबल संभावना है। इसके प्रभाव से आज उदयपुर, जोधपुर संभाग के दक्षिणी भागों में भारी से अति भारी व कहीं कहीं अत्यंत भारी बारिश 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तेज हवाएं दर्ज होने की प्रबल संभावना है। उदयपुर, जोधपुर संभाग के दक्षिणी भागों में 27 अगस्त को भी तेज हवाओं के साथ भारी व कहीं कहीं अति भारी बारिश की गतिविधियां जारी रहने की संभावना है। 28 अगस्त को दक्षिण पश्चिमी राजस्थान में कहीं कहीं भारी बारिश होने व शेष अधिकांश भागों में भारी बारिश की गतिविधियों में कमी होने की प्रबल संभावना है। भरतपुर, जयपुर, अजमेर, कोटा व बीकानेर संभाग के कुछ भागों में आगामी दो दिन हल्की मध्यम बारिश के कुछ दौर दर्ज किए जा सकते हैं। भारी वर्षा से निचले इलाकों में कहीं कहीं पर जल भराव हो सकता है तथा सड़कों पर जलभराव के कारण यातायात व्यवस्था प्रभावित हो सकती है। मेघ गर्जन के समय कृपया घर के अंदर रहें, खिड़कियां और दरवाजे बंद कर दें और यात्रा से बचें। सुरक्षित स्थान पर आश्रय लें, पेड़ों के नीचे आश्रय न लें, पककर तैयार फसलों का ढककर सुरक्षित स्थान पर भंडारण करें। राजस्थान मौसम के अपडेट हेतु कृपया मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर से जुड़े रहे। अधिक जानकारी के लिए कृपया लिंक्स व मोबाइल ऐप का उपयोग करें। धन्यवाद।